Central Registrar of Cooperative Societies चा पूरोटल चा उद्घाटन प्रसंगी मन्चावर उपस्तित भारताचे कनखर गुरुह मंत्री आणी पहले सहकारिता मंत्री आदर्निय अमित्भैशाहाजी लोकपरिय मुख्य मंत्री माननिय एकनाच शिन्दे जी केंद्री राज्य मंत्री बील वर्मा जी महाराष्ट्रा चा विकासा करता मोधी जीन्चा नित्रुत्वात एक नविन इंजिन मनुन आमचा सोबत जे जूडले ते महाराष्ट्रा चे उपमुख्य मंत्री सनमानिय अजित दादा पवार मंत्री मंदातिल आमचे सहकारी सनमानिय चंद्रकांत दादा पाटिल जी दिलिप्राव वलसे पाटिल जी राधा कृष्ण विक्ये पाटिल जी तेस्प्रमाने सहकारीता मंत्रालेयाचे सचिव श्री न्यानेश कुमार, विशेश सचिव श्री विजे कुमार, आपले अत्रिक्त मुख्य सचिव श्री राजेश कुमार याटिकाने उपस्तित, सनमानिय खासदार, सनमानिय आमदार, माजी खासदार, लोक प्रतिनिदी, सहकार क्षेत्रा मदे कामक्रणारे सर्व कार्य करते भगिनियाणी बंधुन्नू में आपले सर्वांचा वतिन सर्व प्रतम, आपले महाराष्ट्रा मदे केंद्रिय गुरुह आणि सहकारिता मंत्री माननिय अमिद्भाई शाहाजी यांस मनप्रुवक स्वागत करतू महाराष्ट्रा ची भूमी ही सहकारा ची भूमी है आपलेला कल्पना है कि पदमश्री विखेपाटिल जी अस्तिल, वैकुन्बाई मेता अस्तिल, धनांजराव गाडगिल अस्तिल यांनि या महाराष्ट्रा मदे सहकाराची मूर्तमेडर, रोली, आली त्यानंतर देशा मदे सर्वाधिक सहकार, हाँ ग्रामपातवी परेंतजर कुटे पोचला सेल, तर तो महाराष्ट्रा मदे पोचला सहकारातन सम्रुद्धि यवशक्ते अशाप्रकारची व्यवस्ता, ही महाराष्ट्रा ने उभिकेली, आणि त्यातुन अच, एक मोठ सहकारक्षेत्र महाराष्ट्रा मदे निर्मान जालू अणि मलास वट्टकी हेच कारण है, कि जावई माननिया अमित भायजिननी सहकारिता मंत्राले स्विकारले नंतर, नविन काईदा केला, आणि या काईदेचे अंतरगत, देश वरामदे गाव पातली परेंत सहकाराचे जालो नेलो पाईजे, या करता व्यवस्ता उभिकेल अणि सगली व्यवस्ता, ही डिजिटल पोर्टलचे माध्यमात्न सुलब तेना त्याठी काने सगयाना उपलब्द जाली पाईजे, अशा प्रकारचे एक अत्यांता आधुनिकाली सुलब, अशा पोर्टल तयार केला, या पोर्टलचे उदगाटन, अमित भाई दिल्लीला देखिल करू शकली असते, तेचा उदगाटन ते गुजरात मदे देखिल करू शकली असते, पन, खर्या अर्थान सहकाराची पंधरी महाराष्ट्रा है, अमित भाईननी महाराष्ट्र, अणि महाराष्ट्रा तही, पुने जिल्ला, हाँ या ठिकानी निवडला, अणि प्तीशे मना पासना आभार मानतू। खरमजे सहकारिता मंत्राले हाती गेतल्या नंतर जा गतीन तेननी बदल केलेत अत्ता सजित्दादानी सांगितल की कश्या प्रकारे इनकम टैक्स चा संदरबाद वारमवार केंदर सरकार कड़े त्या ठिकानी डेलिगेशन जाई चे आले हाथ हालवत परती आई चे केवल मलात रनेक लोकानी सांगितला की आमी केवल सगे साखर कारखांदार सुप्रिम कोर्टातल्या सीनियर वक्किलाची फी देन्या करताच त्या धिकाडी एकत्री त्याचो अशा प्रकारची आमची अवस्ता होती माननिय मुख्यमंत्री एकनात्राव शिन्दे जिन्चा नित्रूत्वात एक डेलिगेशन घ्योद आमी माननिय अमित भाई जिनना भेटलो आणी पहले जटक्या तेननी सांगितला की मियाचा पुर्णा अभ्यास केला है आणी ते मणाले की है अतीशेच चुकीचे की शेतकर्यान ना जास्त पैशे दिले मनून इंकम टैक्स लावायचा हे मोधी जिन्चा राज्यात मीचालू देनार नाही आणी हा सगा इंकम टैक्स मीच रद्द करीन आणि केवा तेनी income tax रद्ध केला नाई तो तर केलाच पड़ काही लोकान नी तो त्या त्या वेचा अडचनी नमुले भरला होता तो ही adjust करनाच काम हे त्या धिकानी त्यानी केला आणि खर्या अर्थान शेत कर्यान करता एखादया सरकारनी विचार केला हे कठीन होता करन या पुर्वी जेमा जेमा डेलिगेशन जाय चे तेमा तेमा अर्थामंत्री सांगाई चे काईदयात बदल करावाला गेल रेट्रोस्पेक्टिव काईदा बदलता है येतनाई income tax सा काईदा है तेच अमारे सुप्रीम कोटा चे judgment आये पण अमीद भायन या ठिकानी तेंसर दिखिल व्यक्ति मत्व हे सहकार अतना घडला है सहकार क्षेत्रा मदे अमीद भायन अतिशे चांगल काम केला है ते सहकारी जिल्ला सहकारी बैंकेचे अध्यक्षमनून राज्य सहकारी बैंकेवर वेगवेगले सहकार क्षित्रातiğरी काम किले असले मुले सहकार काय अस्तो हे तंतो तंत महीती असले मुले अमीर भायनित त्यातना असा मार्ग Comp Ur. कि त्या ठिकानी वर्षणु वर्षचीाचे कोंणाला जम्ला नोत ते जाल आणिया इंकम टेक्स रद्द करनेचा काम तेननी या ठीकानी केल यवड़ो चुनाई तर आपले अडचनी तसलेले या साखर कारखाने आनना NCDC चा माध्यमातन त्या ठीकानी मदत करनेचा काम असेल किमा माननीय मोदी जिन चा नेतरूत्वात गेलेया काला मदे या ठीकानी अपलेया साखर उद्योगा करता जालेले अनेक निरने असेल कि जेचा मदे वेगवेगे पैकेजेज असेल इथेनोल चा संद्रबातला निरने असेल MSP चा संद्रबातला निरने असेल यह सगय निर्डयानी खरे अर्थान केंद्र सरकार्च सहकार विभागा करता किमा सरकार क्षेत्रा करता, जिस सववेदन शीलता है, ति सववेदन शीलताच अपलेला बगायला मियाली. मगाशी अजित दादास मनाले कि तेंचा महाराष्ट्रा और विशेश प्रेमा है, करन ते महाराष्ट्रा चे जावाई है थेतर खरा है, पड़ एक गोष्ट अजुन या ठिकाणी सांगितली पाईजे, कि मानानिया अमित भहेंचा जन्म मुंबईचा है. तेंची करमभूमी जरी गुजरात और देश असेल, तरी देखियल जन्मभूमी महाराष्ट्रा है, और अपले पी कि अनेकान ना महाईत नसेल, कि अनेक काल, जावेश ते राजकरनात नहोते और उद्ध्योग चालवत होते, तेंची तेंची आपली फैक्टरी देखियल म महाराष्टर रहेली है, तेमें महाराष्टरात ली एक-एक गोष्ट, एक-एक जिल्ला, एक-एक भाग, हाँ तेंची महाराष्टराची स्ट्रेंथ का है, ती तेंची महाराष्टी है, और मुनुनाच, जेवडे डेलिगेशन महाराष्टरात न सहकार क्षेत्रा करता गेल त्या प्रत्यक डेलिगेशन ला अत्यंत सकारात्म कश्या प्रकार्चा निकाल त्याटिकाणी निगाला अता नवीन काईदयाच्या माध्यमात्न मल्टी स्टेट कॉपरेटिव सोसाइटीज ला देकिल मोठेया प्रमला त्या डिकाली पारदर्शीता कारभारा तान्या करता मदत होना रे अनेक अडचनी होत्या अनेक वळातर काईडियातली तर्तु नसलेया मुले सुसाइटी थेट लिक्विडेशन मरे निगुन जाईची अनेक वळा अडचनी तयार वाईचा पड़ आता अशा परिस्तिती मरे लिक्विडेशन मरे जानाचा आधी तेचा वर प्रशासक बसों ती आपलेला पुना पुनर जिवित करता येते का अशा प्रकार से बदल लेखेल आता माननी अमित भाईननी काईदया मदे करून गेतले अलि त्या मुले सामानने मान्चाचा वजो पैसा अनेक वळा त्या ठिकाणी बुड़तो तो बुड़नार नाई अशा प्रकार ची विवस्ता दिखेल आता तयार जालेली है सगेत महत्वाचा आपण मगाशी प्रेजेंटेशन मरे बगितल जी फिल्म होती कि आता अपले पैक्सला मजबूत करने चा अलि अगदी शेवट्ची जी अपली प्राथमिक सहकारी सोसाइटी आहे तीला मजबूत करने चा आज 31 महत्वा कांशी कारेक्रम हा केंद्र सरकारने हाथा मदे गेतला है अलि मलास वट्ट कि जेमा शेवट्चा मांचा परेंत सहकार मजबूती न पोचेल तेमाच अरे अर्थान मलास वट्ट कि गावा परेंत सम्रुद्धी पोचेल आज अपन भगत होतो कि मोठे प्रमानात गेले काही काला मदे आमचा या प्राथमिक सोसाइट्या हलू-हलू रिडेंडन्ड होत होते है कि माँ परियाई व्यवसाय नमे आले मुले अनेक ठिकाडी त्या केवल मतदाना पूर्त सीमित होते है आज बागी वेस त्या सोसाइट्या बंदास थाथ अश्या सगय सोसाइट्या पूर्त जीवित करनेच काम है आता मानानिया अमीद भाहिनी हाता मदे गेतला है आटीशे उत्तम कारिक्रम तेचा करता आता यहाँ ठिकानी तेनी तयार केले ला है आपन सगेन ने तो फिल्म मदे बगित ला कि जातना वेगवेगया प्रकार चे बिजनेस है आता ते ठिकानी मेरना रहे महाराश्टर में भी आधरनिय ग्रह मंत्री जी हम लोगों ने वर्ल्ड बैंक के साथ एक स्मार्ट प्रोजेक्ट शुरू किया है इस प्रोजेक्ट में 10,000 गाओं में हमारे जो पैक्स है इनको हम एग्री बिसनेस सोसाइटी में कनवर्ट कर रहे और इनको ट्रेनिंग देकर और इनको वर्ल्ड बैंक के माध्यम से हम लोग वित्पुरोठा देकर और एक सप्लाइ चेन का हिस्सा बना कर हम लोग डाइरेक्ट हमारे किसानों को मार्केट का एक्सेस कैसे मिले इस प्रकार की योजना हमने इसको तयार किया है और वर्ल बैंक के माध्यम से हमने इसको शुरू किया है लेकिन अब हमारी इस योजना को ज़्यादा ताकत मिलेगी क्योंकि आपने जो योजना शुरू की इस योजना का कॉनवरजन्स जब हमारी योजना के साथ हम करेंगे तो मैं तो ऐसा मानता हूँ कि जो स्वपन हमारे मात्मा गांधी जी ने देखा ग्राम सोराज का या जो स्वपन हमारे राष्ट्र संत तुकडो जी महाराज ने देखा ग्राम सोराज का उस स्वपन को अब हम निश्चित रूप से पूरा कर पाएंगे क्योंकि जो योजनाएं आपने अब तयार की है इन सारी योजनाओं का convergence हमारी योजनाओं के साथ करके मैं आपको यकिन दिलाता हूँ हमारे मुख्यमंत्री एकनात्राव शिंदे जी के नित्रुतों में हम निश्चित रूप से देश के अंदर पहला सबसे अच्छा मल्टी परपस एग्री बिजनेस सोसाइटी का मॉडल जो आपके मन में है ये महाराष्टर में करके दिखाएंगे और इसको पूरे देश में ले जाएंगे इतना ही आज के इस मोके पर कहता हूँ और आपका ऐसा ही स्नेह ऐसा ही प्यार महाराष्टर के प्रति बना रहे इसके साथ आपका बहुत-बहुत धन्यवाद देते हुए मैं अपने शब्दों को विराम देता हूँ जैहिन जै महाराष्टर